So hello guys, welcome to Govt.prepdesk. Indian Railways की तरफ से फिर से मैं आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग अपडेट यहाँ पे लेके आ चुका हूँ, जहाँ पे हायरिंग कर रहे हैं बल्क में। काफ़ी सारी वैकेंसीज यहाँ पे इन्होंने निकाली हुई हैं और यहाँ पे आपको एक जो पे आउट मिलने वाला है वो भी बहुत ज़्यादा डिसेंट होने वाला है। यहाँ पे बात करें क्वालिफिकेशंस की तो क्वालिफिकेशंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा ईजी रखी गई है। 10th pass candidate से लेके यहाँ पे ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट भी इस जॉब को यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा ईजी इन्होंने रखा हुआ है, कोई इंटरव्यू कोई एग्जाम नहीं होने वाला है, डायरेक्ट इसका सिलेक्शन होने वाला है। इन सारी चीज़ों को हम वीडियो में आगे समझते हैं। सो आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और इसके साथ आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। So welcome back guys, direct चलते हैं इसके नोटिफिकेशन के ऊपर। जैसे आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हैं, eastern central railway RRC railway recruitment cell, इसकी तरफ से यहाँ पे नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है। मतलब आपके ईस्टर्न रेलवेज के साइड में आपके जितने भी वर्कशॉप्स होंगे उनके लिए यहाँ पे हायरिंग हो रही है। अब बात करते हैं engagement of apprentice for apprenticeship training, मतलब ये आपकी अप्रेंटिसशिप रहने वाली है जो कि ज़्यादातर एक साल की रहती है। अब इसको थोड़ा मैं आपको डिटेल में समझा देता हूँ। अप्रेंटिसशिप बेसिकली क्या होता है, आपको वन ईयर की वहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है और वहाँ पे आपको एक सर्टन अमाउंट दिया जाता है उस ट्रेनिंग पीरियड में। अब बहुत सारे कैंडिडेट अप्रेंटिसशिप का नाम सुनते वीडियो छोड़ देते हैं, बट आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अप्रेंटिसशिप करनी है। रीज़न उसका मैं आपको बताता हूँ। थोड़े दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, मैंने उसका लिंक आई बटन में अटैच कर रखा है। उस वीडियो में एक हायरिंग थी, वहाँ पे अप्रेंटिसशिप के बेसिस पे वो लोग हायर कर रहे थे कैंडिडेट्स को, और बिलीव मी उनकी जो सैलरी थी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। 10th पास वालों के लिए वो पोस्ट रखी गई थी और उनकी सैलरी अप टू फोर्टी थाउजेंड थी। बस उन्होंने एक साल का अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मांगा था, और अगर आप लोगों ने अप्रेंटिसशिप कर रखी होगी तभी तो आपके पास उसका सर्टिफिकेट होगा। तो आपको अगर इस तरीके की कोई अपॉर्चुनिटी आती है तो उसको वहाँ पे मिस नहीं करनी है, आपको उसको ग्रैब करना है। सो इसलिए मैं आपसे कहता रहता हूँ कि इस तरीके से कोई अप्रेंटिसशिप आती है और अगर आप उसके लिए एलिजिबल हो तो आपको वहाँ पर उसको ज़रूर अप्लाई करना है। रीज़न आपके पास उसका एक एक्सपीरियंस आ जाएगा, ताकि अगर आप कहीं और जॉब लेने जा रहे हो तो आप कहीं पे लैग नहीं करोगे, आप अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे एक अच्छा अमाउंट कहीं भी जाके अर्न कर सकते हो। तो इसलिए आप इन अप्रेंटिसशिप को जरूर अप्लाई किया करो। अब बात कर लेते हैं इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं दस नवंबर दो हज़ार तेईस से और इसके फॉर्म की लास्ट डेट होने वाली है नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस। सो अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो तो इसके फॉर्म को जरूर अप्लाई करना है। इसके अलावा बात कर लेते हैं यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन की। बहुत ही ज़्यादा ईजी रखा गया है। आपके जो 10th में मार्क्स आए थे उन्हीं के बेसिस पे आपको हायर किया जाएगा और उसी के बेसिस पे एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और उसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे इस अप्रेंटिसशिप को दिया जाएगा। और इसके अलावा बात कर लेते हैं अब यहाँ पे क्वालिफिकेशंस की, तो यहाँ पे कुछ इन्होंने ट्रेड्स दे रखे हैं जैसे कि fitter, welder, mechanical, refrigeration, carpenter, electronic, painter, electrician, wireman, ये कुछ ट्रेड्स हैं। अब ये हैं ट्रेड्स आपके आईटीआई के और डिप्लोमा के। सो अगर आपने अगर 10th पास के बाद आईटीआई और अगर अपना कंप्लीट कर रखा है तो आप यहाँ पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जिन्होंने सिर्फ 10th पास कंप्लीट कर रखी है वो वाले कैंडिडेट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, कोई अलग अलग डिफ्रेंशिएट नहीं है। जिन्होंने कर रखी है उनको थोड़ा एक प्लस एडवांटेज मिल जाएगा, जिन्होंने नहीं कर रखी है ऐसा नहीं है वो अप्लाई नहीं कर सकते, वो ज़रूर इसको यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इन्होंने कुछ यहाँ पे डिविजन्स दिए हुए हैं, तो मैं आपको बताया तो कि कहाँ पे कितनी वैकेंसी निकली हुई है। जैसे कि दानपुर के लिए यहाँ पे इन्होंने टू नाइन्टी फोर वैकेंसी निकाली गई है, धनबाद डिवीजन के लिए यहाँ पे सेवेंटी सेवन वैकेंसी निकली गई है, यहाँ पे दीनदयाल उपाध्याय डिवीजन के लिए यहाँ पे 228 वैकेंसी निकली हुई है, सोनपुर के लिए 30, समस्तीपुर के लिए 49 और यहाँ पे आपका प्लानेट डिपोट के लिए यहाँ पे चौहत्तर वैकेंसी निकली हुई है। कैरेज रिपेयर वर्कशॉप के लिए आपका यहाँ पे 48 वैकेंसी निकली हुई है और एक मेडिकल वर्कशॉप समस्तीपुर यहाँ पे 51 वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो कुछ इस डिवीजन्स में इन्होंने अपने वैकेंसीज को डिवाइड किया हुआ है। सो आप देख सकते हैं आपकी नियर बाय जो पड़ती है आप वहाँ पे उसको अप्लाई कर सकते हैं। और वैसे ऐसा नहीं है ऑल ओवर कैंडिडेट उसको अप्लाई कर सकते हैं, बस मेक श्योर अगर आप वहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको वहाँ पे उसके नियर बाय शिफ्ट होना पड़ेगा। इसके अलावा बात कर लेते हैं यहाँ पे आप एज लिमिट की, तो यहाँ पे आपकी फिफ्टीन ईयर से लेकर twenty four maximum age limit रहनी चाहिए। और अगर आप यहाँ पे स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हो लाइक एस सी एस टी, तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन देखने को जरूर मिलेगा। इसके अलावा बात करते हैं यहाँ पे आपको कि पे आउट यहाँ पे आपको कितना मिलने वाला है। आपको यहाँ पे एट थाउजेंड से लेकर टेन थाउजेंड तक के बीच में आपको पे आउट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे उन्होंने नोटिफिकेशन में कुछ ऐसा मेंशन नहीं किया हुआ है, बट यहाँ पे जो अदर वैकेंसी जो निकलती है इस टाइप की उनमें जनरली इतना ही स्टाइपेंड देखने को मिलता है। सो ये आपका स्टाइपेंड रहने वाला है। इसके अलावा बात कर लेते हैं कि आपके कितने परसेंटेज यहाँ पे मार्क्स होने चाहिए। आपके यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए 10th में और आपके आई टी आई के एग्जाम में, तो यहाँ पे इसको आप अप्लाई कर पाओगे। और बात कर लेते हैं अगर आप इसके फॉर्म को अप्लाई करो तो यहाँ पे उन्होंने कुछ फीस भी रखी गई है, हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे आपकी फीस होने वाली है। और अगर आप यहाँ पे एस एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो कोई फीस आपको यहाँ पे पे करने की जरूरत नहीं है। और अब बात करते हैं इसके फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, तो यहाँ पे उन्होंने पूरा प्रोसेस बताया हुआ है, आप जैसे यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आप इनके पहले आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, फिर आपको ये ये स्टेप्स फॉलो कर रहे हैं। इन्होंने सारे स्टेप्स को एक्सप्लेन किया हुआ है कि आपको अपना फोटोग्राफ स्कैन करना है, फिर अपना सिग्नेचर स्कैन करना है, फिर डॉक्यूमेंट्स अपने सारे अपलोड करने हैं। इस तरीके से अपनी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको कंप्लीट करनी है। और इसके बाद भी अगर कोई डाउट आता है तो हम आपके लिए यहाँ पे बैठे हैं, आप मुझे कमेंट करिए, सारे डाउट्स को आपको रिजॉल्व करूँगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कर देना, रीज़न उसका ताकि ये वीडियो अपने एक सही कैंडिडेट तक पहुँच पाए। एंड गाइस मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट sarkari job updates का, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।